हेलो दोस्तों, आज मैं जा रहा हूँ आपको बताने RAM के बारे में। RAM क्या होता है और उसकी फुल फॉर्म क्या है। RAM की फुल फॉर्म होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये जो है RAM सीपीयू के मदरबोर्ड में इंस्टॉल्ड रहती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और ये बिल्कुल सिमिलर रहती है जो आपने बचपन में वीडियो गेम खेला होगा उसके कैसेट की तरह। ये जो RAM रहती है इसका काम रहता है बेसिकली हमारे सिस्टम की परफॉर्मेंस को बढ़ा देना और मल्टीटास्किंग वाले काम कराना उससे। आपने मल्टीटास्किंग का मतलब तो समझ ही रहे होगे आप किसे बोलते हैं। मल्टीटास्किंग मतलब जैसे कि आपने देखा होगा, आपने फोटोशॉप खोल दिया, आपने एक्सेल खोल दिया, वर्ड पावर पॉइंट खोल दिया, वर्ड खोल दिया, नोटपैड खोल दिया, कई सारे फंक्शंस आप खोल देते हो, फिर आप उसके अंदर किसी किसी पे भी जा सकते हो। इससे मल्टीटास्किंग कहते हैं। और आपने आपके परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ करना, आप जानते हैं कि जितना ज़्यादा RAM होगा उतना ज़्यादा मज़ा आएगा। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ कि मल्टीटास्किंग वाला काम कैसे करता है RAM. जैसे कि मैंने गूगल खोला, गूगल के बाद आयुष्मान खोल देता हूँ, आयुष्मान के बाद नोटबुक खोल देता हूँ, फिर प्रेजेंटेशन व्यूअर खोल देता हूँ। तो अब ये देखिए, ये सब जो मेरे टास्क बार में जितने भी ऐप ये खुल गए हैं, इन सबको क्या बोल रहा हूँ मैं, मल्टीटास्किंग। ये मल्टीटास्किंग हमारे मॉनिटर से सीपीयू के थ्रू करवाया जा रहा है RAM की वजह से, तो इसे हम मल्टीटास्किंग बोलते हैं। जो RAM रहती है बेसिकली उसका काम रहता है, ये थोड़ी वॉलेटाइल होती है, इसके अंदर जो रहता है वो डेटा ना वो थोड़े समय के लिए ही रह पाता है, परमानेंटली डेटा कभी भी इसके अंदर सेव नहीं होता। अब आते हैं हम डेफिनेशन के अंदर। RAM क्या एक वॉलेटाइल मेमोरी। वॉलेटाइल मीन्स क्या होता है कि जब तक पावर इसके अंदर रहेगी, पावर मीन जब तक इसके अंदर पावर सप्लाई रहेगी तब तक आपका जो मल्टीटास्किंग के जितने भी ऐप्स आपने खोल रखे वो सब खुले रहेंगे, बट वो सेव नहीं होंगे। आपने फोटोशॉप यूज़ करा होगा कभी, फोटोशॉप या आप फोटोशॉप हटाइए, आप एम एस ऑफिस जिन्होंने माइक्रोसॉफ्ट मतलब एक्सेल खोला होगा, एक्सेल में कुछ डेटाज हम लोग सेव मतलब लिखते रहते हैं फाइल्स बना के। जैसे ही पावर सप्लाई जाती है तुरंत एक्सेल क्या होता है, जैसे ही हम ओपन करते हैं उसके अंदर डेटा हमारा इरेज मिलता है। क्यों? क्योंकि वो हमने सेव नहीं किया होता, इसीलिए। RAM का काम कोई भी फाइल को सेव करना नहीं होता, वो जो सेव होती है वो हमारी हार्ड डिस्क के अंदर सेव होती है। जो RAM रहती है बेसिकली, अब इसके साथ ऐसा वोलेटाइल नेचर क्यों है? क्योंकि RAM जो है वो ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर से बनी हुई है। जब तक डेटा आएगा, कैपेसिटर का नेचर रहता है चार्ज को स्टोर करना, ठीक है ना, चार्ज को स्टोर करना। जैसी पावर सप्लाई चली जाएगी इसका कैपेसिटर की पावर भी चली जाएगी, और पावर जाते ही RAM क्या करेगा, अपना डेटा लॉस कर देगा। और जो हमारे कंप्यूटर की स्पीड है वो भी हमारे RAM पर ही डिपेंड रहती है। अगर हमारी RAM जितनी ज़्यादा बड़ी होगी, जितनी ज़्यादा बड़ी से मतलब क्या है, जितनी ज़्यादा एमबी की होगी, उतनी ज़्यादा कंप्यूटर की सपोर्ट भी मतलब परफॉर्मेंस भी उतनी ही अच्छी होगी और उतना ही कम टाइम लेगा वो उसे लोड करने में। अदरवाइज़ क्या होगा, आपने, आपने पुराने फ़ोन देखे होंगे जिनमें कम RAM रहती थी, तो क्या होता था कि आप कई सारी जैसे ही ऐप्स खोल लिया करते तो आपका फ़ोन क्या है बहुत ज़्यादा हैंग होने लग जाता था, जिसकी वजह से आपको क्या होता था, दिक्कत होती थी उसे रन करने में, बार बार स्विच ऑफ स्विच ऑन करना पड़ता था। तो ये सब प्रॉब्लम्स आती हैं। इसीलिए हम लोग RAM को ज़्यादा RAM का लेते हैं कि ज़्यादा RAM लेने से क्या होगा, जो हमारी मल्टीटास्किंग और फ्लेक्सिबिलिटी जो है हमारे सिस्टम की वो बढ़ जाती है, जिसकी वजह से।
आपने देखा होगा कई बार आप होटल गए होंगे तो होटल में आपने देखा होगा कि एक मैनेजर रहता है। अगर मैनेजर से उसकी man power man power means waiters हटा दी जाए तो जो मैनेजर है कितना परेशान हो जाएगा। उसे ऑर्डर भी लेने हैं, अंदर खाने की क्वालिटी भी देखनी है और कस्टमर को भी देखना है, तो वो कितना कंफ्यूज हो जाएगा और पूरे दिन परेशान रहेगा और वो जॉब छोड़ देगा। तो सेम ही काम रहता है सीपीयू का। सीपीयू के पास अगर RAM नहीं रहेगा तो वो क्या होगा, ओवरलोड हो जाएगा। ओवरलोड होने की वजह से क्या होगा, उसके ऊपर इतना लोड बढ़ जाएगा कि उसकी परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगी और फुकने के भी चांसेस हो जाएंगे हमारे सीपीयू के। तो इसीलिए उसके अंदर हम लोग RAM प्रोवाइड करते हैं कि वो जो अपना काम है बहुत अच्छे से कर सके और सभी एरियाज पर फोकस भी रख सके सिस्टम के। वो जो जो चीज़ें मांगे वो तुरंत उसका रिप्लाई देता रहे सिस्टम के थ्रू। जैसे कि हम यूज़र हैं, हमने कहा भाई माइक्रोसॉफ्ट खोलो, तो सीपीयू तुरंत एक्शन लेगा उसके ऊपर कि भाई माइक्रोसॉफ्ट खोलना है। तो जैसे ही माइक्रोसॉफ्ट के लिए वो कमांड क्या आती है कि जैसी कमांड दोगे आप माइक्रोसॉफ्ट के लिए, वो तुरंत RAM को पकड़ाएगा कि RAM ले और जल्दी से शो कर उसको। फिर आपने पावर पॉइंट खोल दिया, फिर आपने फोटोशॉप खोल दिया, वो सब कहाँ फेंकता रहेगा, सीपीयू RAM को देता रहेगा और RAM क्या करेगा, उसे डिस्प्ले पे शो करता रहेगा। तो RAM के होने से इतना ज़्यादा फ़ायदा हो रहा और इतनी ज़्यादा सीपीयू पे लोड भी कम हो जाता है। तो इसीलिए क्या होता है कि हमें जो हमारी RAM है वो ज़्यादा एमबी की चाहिए होती है। और हमेशा ध्यान, और आपने देखा होगा कि कई बार हम लोग क्या करते हैं, एक बैटरी रखते हैं हम अपने पुराने डेस्कटॉप के साथ। अभी तो नहीं आती है, अभी तो हमारे पास इंडिकेटर आता है लैपटॉप्स में जो हमें बताता रहता है कि हमारी जैसी ही बैटरी लो होने वाली होती है। पुराने ज़माने में आपने देखा होगा कि एक बड़ा सा डब्बे टाइप का, टीवी टाइप का एक सिस्टम होता था, उसके अंदर एक बैटरी रखते थे कि जैसे ही पावर सप्लाई जाती थी वो तुरंत बैटरी ऑन हो जाती थी। तो हमारे पास टाइम रहता था अपने डेटा को सेव करने का, हम उसे सेव कर लेते जिससे हमारी RAM में से जो डेटा है वो इरेज ना हो, तो उसे हम सेव कर लिया करते थे। और सेव करने के बाद हम उसे उसके अंदर सेव करके फिर उसे हम स्विच ऑफ कर दिया करते थे, शट डाउन कर देते थे सिस्टम को। अब हम आते हैं टाइप्स ऑफ RAM पर। टाइप्स ऑफ RAM में क्या होती है, एस RAM होती है और डी RAM रहती है। एस RAM रहती है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और डी RAM रहती है रैंडम एक्सेस मेमोरी। आप देख पा रहे होंगे इनकी पिक्चर्स कि किस तरीके की ये रहती हैं। स्टैटिक मेमोरी और डी RAM मेमोरी सर हम यूज़ क्यों करते हैं, आपके दिमाग में आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा। तो स्टैटिक मेमोरी अपने पुराने जो जिन्होंने कीपैड फ़ोन चलाए होंगे तो उन्हें याद होगा कि जैसे ही हमारा फ़ोन स्विच ऑफ हुआ करता था तो उसका डेट और टाइम ऑटोमेटिकली इरेज हो जाता था। इरेज होने की वजह से जैसे ही हम उसे ऑन करते थे तो सबसे पहले डेट और टाइम को सेट करने के लिए बोला करता था। उस चीज़ के वो ड्रॉ उस ड्रॉबैक से निकलने के लिए साइंटिस्ट ने क्या करा, एक एस बनाया। वो एस क्या करता है, आपने देखा होगा कि आपके जो एंड्रॉइड फ़ोन्स आते हैं और जो आपका सिस्टम आता है उसके अंदर pre installed pre installed mean pre set pre set आती है हमारी डेट और टाइम, और वो कभी भी इरेज नहीं होती है। अभी आप कभी भी उसको फ़ोन को मतलब फ़ोन में खोल के डेट और टाइम कभी सेट करते हैं क्या? नहीं, नहीं करते। इसीलिए नहीं करते क्योंकि हम उसके अंदर क्या यूज़ कर रहे हैं, हम static random access memory use कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी डेट और टाइम हमेशा ही सेट रहता है। और डी RAM जो है डायनेमिक मेमोरी, वो सेम काम करती है एकदम RAM की तरह। वो क्या करती है, अपना डेटा उठाती है सिस्टम से और शो कर देती है डिस्प्ले पर। बस इसका काम सिंपल रहता है, बिल्कुल RAM की तरह जनरली नॉर्मल रहती है। और आप देख पा रहे होंगे कि जो एस RAM है उसमें थोड़े बाहर से एक वायर्स निकले हुए हैं, बट डी RAM क्या एकदम कैसेट टाइप है, जो आपने पुराने टाइम में देखा होगा कि जो रोबोट जो गेम्स की कैसेट आती थी उन्हीं की तरह है, बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मल RAM की तरह है। बट जो SRAM है वो थोड़ी अलग है, उसके अंदर क्या है, एक छोटी छोटी पिन सी निकली हुई हैं जो इन दोनों जो इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करने में बहुत आसानी होती है। और जो SRAM होती है वो हमारी बहुत महंगी रहती है as compare to D RAM. जो SRAM है हम उसे एज अ CACHE MEMORY भी कभी बोलते हैं। अब आते हैं एडवांटेजेस ऑफ RAM पर। अब मैंने जैसे आपको बताया पहले भी, स्पीड, जितना ज़्यादा RAM होगा उतना ज़्यादा स्पीड हमारा सिस्टम रहेगा, उतना ज़्यादा मल्टीटास्किंग शो करेगा। अभी आपने देखा होगा अपने फ़ोन्स में कि कई बार हम कई सारे ऐप्स खोल लेते हैं, ठीक है ना, हमारा सिस्टम हैंग करने लग जाता है। तो हम उसे क्या करते हैं, बार बार स्विच ऑफ ही तो करते हैं कि जिससे क्या होता है हमारा जो डेटा है वो क्या होता है ऑफ और सारा इरेज होकर फिर से हमें दोबारा स्पीड अप कर देता है। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है, जितनी ज़्यादा RAM रहेगी उतने ज़्यादा वो टास्क और अच्छी तरीके से फ्लेक्सिबल तरीके से कर पाएगा, और जितने ज़्यादा हम ऐप खोलेंगे उतने ज़्यादा वो ऐप भी और खोल के हमें शो कर पाएगा। जो वॉलेटाइल था इसका ड्रॉबैक था, वही इसका एडवांटेज भी बन जाता है। कैसे? आप देख पा रहे होंगे कि जब आपका सिस्टम कम RAM का रहता है और आप जब सा, कई सारी फाइल्स खोलते हैं तो आपका सिस्टम बहुत बुरी तरीके से हैंग करता है। तो आपके पास एक ही ऑप्शन रहता है, या तो उसे रिबूट, रिबूट में रिस्टार्ट करना या स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना। जैसे ही आप उसे करते हैं तो RAM का जितना भी डेटा रहता है CACHE MEMORY में वो सब क्या होता है इरेज हो जाता है, और जैसे ही शट डाउन होकर वो ऑन होता है तो क्या होता है रोबोट का ऑटोमेटिकली स्पीड, मतलब सिस्टम का ऑटोमेटिकली स्पीड बढ़ जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर आपको इस वीडियो में कोई डाउट रहा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपके दोस्त को या आपको कोई नया टॉपिक जानने की इच्छा है और आप चाहते हैं कि उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में उसको कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye.